Good morning, good morning to you all. Chandan Rinki Kumari good morning, Chandan Kumar good morning. जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए ताकि आज का जो हमारा क्लास है वो शुरू कर सकें। और ये अंतिम पायदान पे चल रहा है आपका क्लासेस, शायद कल पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए। उम्मीद पूरी तरीके से है, विश्वास भी है कि कल आपका ख़त्म हो जाना चाहिए chapters. Supriya Rai good morning. कैसा चल रहा है सब लोग का दिन? मस्त चलना भी चाहिए मस्त, अगर नहीं तो उसको हाथ से पकड़ के मस्त चल, मस्ती से चलाइए। हाँ हिमांशु राज गुड मॉर्निंग। और जैसा कि आपको पता है कि परसों 9 बजे सुबह आपका टेस्ट रखा गया है। सुबह 9 बजे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अटेंड करें और टेस्ट का लाभ उठाएं। चलिए रेडी, स्टार्ट किया जाए चैप्टर्स। सर चैप्टर्स मैं पहले ही बता रहा हूँ अब आपको कि ये जो चैप्टर्स है आपका, चैप्टर्स तो बहुत बड़ा है, Morphology Of Flowering Plants तो बहुत बड़ा चैप्टर्स है। उसमें से तीसरा सेक्शन हम लोगों ने 10 सेक्शन में क्लासीफाई इसको कैटेगराइज किया था, तो तीसरा सेक्शन अब खत्म होने की कगार पे है। मुझे लगता है जहाँ तक इस, इस क्लासेस में अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो लगातार अगर स्टडी करते हैं तो बेहतर है, क्योंकि मैं जहाँ तक स्क्रीन पे देख रहा हूँ कि अभी 30 सेक्शंस हो चुके हैं, 30 ये तीसवा पार्ट है, अभी कितने पार्ट जाएंगे पता नहीं। सो याद रखिएगा, टेस्ट आप अटेंड कीजिए और पीछे से स्टडी करते रहें। आज का जो हमारा टॉपिक है modification of stem. Underground stem हमने देख लिया था आपका, उसके पहले अगर बात करें तो अंडरग्राउंड Stem के पहले एरियल Stem देखा था, और उससे पहले बहुत सारे चीज़ों को Stem के बारे में देख लिया, Stem ब्रांचिंग देखा था, आपका पैटर्न क्या था उस समय वहाँ पे, वो सारी की सारी चीज़ें देखा था। तो आज लास्ट, लास्ट टॉपिक है आपका, और वो टॉपिक्स हो, हो सकता है 2 दिन चले। देखिए तो सर लाइट भी कितना तंग करेगा, करे तो सही, करो तंग कितना करोगे। सारे लोग सामने वाला और सामने वाला दोनों के दोनों ठान लिया है कि रुकेंगे नहीं। हाँ Rajneesh Patel good morning sir, आपका नाम ले ले रहा हूँ दो दो बार, चलिए बेहतर है।
Stem मॉडिफिकेशन में अगर बात करते हैं जो टॉपिक की, जो टॉपिक की बात करते हैं यहाँ पे कि Stem कितने तरह के हो सकते हैं सर, तो हम लोगों ने थोड़ा सा इस चीज़ों को स्टडी किया था, याद कीजिए क्लिम्बर्स वाले में भी देखा था हम लोगों ने, कुछ आगे के भी, आगे भी पोर्शंस में देखा था कुछ, तो वहीं से चीज़ें यहाँ पे स्टार्ट होंगी। Stem मॉडिफिकेशन में सबसे पहली, पहली चीज़ बात करेंगे, हाँ बिल्कुल नहीं, रुकना ही नहीं है, रोक, रोकने की कोशिश करेगा कितना भी, रोकना नहीं है, वो तो भुलाने की कोशिश करेगा कि सर आप भूल जाओ, आप रास्ता भटक जाओ, लेकिन भटकने वाले नहीं हैं। चलिए, अगर रुक गए तो फिर रुक गया तो फिर बात ही क्या रही, आप में और दूसरों में अंतर क्या रहा, राइट। सो उस चीज़ों को नोट करते हुए ये आज का क्लास शुरू करते हैं। और आज के क्लास का सबसे पहला टॉपिक है Modification of Stem में stem टेंड्रिल। Stem टेंड्रिल क्या है सर? Stem टेंड्रिल, आपने टेंड्रिल तो नाम सुना होगा, बहुत सुनने को मिला है नहीं? टेंड्रिल कहीं कहीं ऐसा लग रहा है कि सुना हुआ लग रहा है, राइट। अब मुझे भी लग रहा है क्योंकि मैंने, मुझे लग रहा है ऐसा कि पढ़ाया हुआ है ये चीज़ें। टेंड्रिल्स क्या है वो चीज़ आपको पता होगा, एक सपोर्टिंग, स्पेशल सपोर्टिंग एलिमेंट्स है टेंड्रिल्स। तो अगर यहाँ से देखने की कोशिश करें तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, यहाँ दिख रहा है Stem टेंड्रिल। जो पहला चीज है आपका Stem tendrils है। सर Stem टेंड्रिल क्या है? टेंड्रिल्स आपने कहीं ना कहीं सुना होगा, मुझे याद आ रहा है टेंड्रिल्स आपको मैंने बताया है, तो आपको, आपको तो डेफिनेटली याद होगा क्योंकि आपने तो स्टडी किया है। टेंड्रिल्स क्या है सर? टेंड्रिल एक ऐसा स्ट्रक्चर है, अगर बात करें क्लिम्बर्स में हम लोगों ने बात किया था इसके बारे में, तो वहां पे हम लोगों ने देखा था कि टेंड्रिल एक स्ट्रक्चर है, खास तरह का स्ट्रक्चर है, जो क्या करता है, जो जिसका काम क्या है सर, जिसका काम है सपोर्ट प्रोवाइड करना, जिसकी मदद से वो चीजें ऊपर चढ़ पाता है, राइट। तो जरा सोचिए कि वो Stem जिसमें टेंड्रिल्स होता है, वो Stem जिसमें टेंड्रिल्स होता है उसको Stem टेंड्रिल्स बोल सकते हैं। तो पहली चीज हम लोग देख लेते हैं कि टेंड्रिल्स का each and every topic we have to discuss, each and every points we have to discuss in a very detailed way. Tendrils क्या है सर? टेंड्रिल्स एक, एक धागे की तरह का, तार की तरह का देखने को मिलता है, बहुत पतला तार की तरह का स्ट्रक्चर, कॉइलिंग स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, जो क्या करता है किसी सपोर्ट के सपोर्ट को पकड़ करके, सपोर्ट में पूरी तरीके से ये चीज ऐसे करके और उसको उस प्लांट को जिस प्लांट में होता है उन प्लांट्स में उन प्लांट को सपोर्ट करता है ताकि वो क्लिम कर सके, राइट। जैसे कि हम लोग बात करते हैं, अगर लुफा के नाम सुने होंगे, लुफा, जैसा कि हम लोग की आदत रही है कि पहले फिगर फिगर आउट कर लो, उसके बाद वो चीज़ समझने की कोशिश करो। लुफा का नाम सुना होगा आपने? सर क्या है सर लुफा का है? ये लुफा गुफा क्या है? <laughs> आपको लग रहा होगा कि लुफा, अगर मैं बता दिया इसका ना जनरल नाम जो आप लोग जिस नाम से जानते हो, तो बोलेंगे सर ये तो अपने घर की बात है, घर की बात को बाहर का है निकालते हैं, निकालना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे स्टडी हमें करना है, राइट। तो लुफा क्या है तब तक आप सोचिए क्या है, तब तक आप कंफ्यूज हो जाइए, तब तब तक सोचते रहिए, तब तक मैं आगे की तरफ बात, बात करता हूँ। ये टेंड्रिल्स क्या है सर? पहले तो टेंड्रिल्स के बारे में बात कर लेते हैं। टेंड्रिल्स आर थिन वायरी, तार की तरह का। मेरी आवाज आप लोग तक पहुंच रही है? थिन लीफलेस मतलब कि लीफ नहीं होता इसमें, लीफलेस कहने का मतलब इसमें लीफ नहीं होता है। लीफलेस क्या? और आपको दिख रहा है ये चीज ऐसे ऐसे किया रहता है, इसका मतलब ये स्पाइरली होता है, स्पाइरली, राइट। चलिए, एंड स्पाइरली शायद मेरी आवाज़ आप तक नहीं जा रही है या फिर आपकी कम्युनिकेशन मेरे पास नहीं पहुंच रही है। तो सर लुफा क्या है? लुफा गुफा देख लेंगे, सब, सब कुछ देख लेंगे। Every points we will discuss. Tendrils are thin wiry leafless. Tendrils में कोई पत्ती नहीं होता है, कोई, कोई पत्ती नहीं होता है। आप लोग तक मेरी आवाज पहुंच रही है sir? Can you hear me? शायद नहीं। चलिए पहुंचे तो भी बेहतर है। तो इसमें क्या होता है ना सर, कोई भी पत्ती नहीं होता है। पहली चीज तो पत्ती नहीं होता है, no leaves are present in that plant, that part. आपका टेंड्रिल्स में कोई लीव्स नहीं होता है। दूसरी चीज, ये पतला तो होता ही है, बहुत पतला होता है, वायरी तार की तरह लगता है कि जैसे कि तार है, जैसे कि वायर है, राइट, वायर की तरह का इसमें कोई पत्ती नहीं होता है। और स्पाइरली क्वाइल्ड रहता है, स्पाइरली जरा देखिए क्वाइल्ड रहता है पूरी तरीके से। स्पाइरल वाला कॉपी देखे होंगे, वहां से पता चल गया कि स्पाइरली क्वाइल्ड मतलब क्या होता है, घुंघरूला, पूरी तरीके से आपका घुंघरूला रहता है। तो ये चीजें कहीं ना कहीं कहाँ पे पाई जाती है सर? लुफ-, लुफा में देख लीजिएगा, कुकरबिट्स देख लीजिएगा, कुकुरबिट्स, कुकुरबिट्स यहाँ पे इसमें देख सकते हैं आप लौकी, कद्दू देखे ना, कद्दू, ये, ये क्या बोलते हैं लौकी, लौकी का मीनिंग मैं बता दूंगा आपको, आपको तो पता होगा लौकी। तो इन चीजों में देखने को मिलता है। इसका मतलब लुफा समझ में आया कुछ? लुफा क्या है ना समझ में आया? सोचते रहिए तब तक। अरे सर घिया तोरी नाम सुने हैं? नहीं, पैसिफ्लोरा तो वो पैशन फ्लावर बोलते हैं, पैसिफ्लोरा तो पैशन फ्लावर बोलते हैं। घिया तोरी का नाम सुने हैं? घिया तोरी, क्या बात करते हैं सर आप लोग, क्या सुने हुए हैं, समझ में नहीं आता है। घिया तोरी, अरे नहीं सर बोतल गार्ड <laughs> नहीं, वो लुफा आप समझने की कोशिश कीजिए, आपके अगल बगल में रहता है, ये आप ही, आप ही के अगल, आप ही, आप ही लोग के घर के अगल बगल में रहता है, जिसको कभी-कभी आप लोग अपने घर का, अपने किचन का मेहमान बना लेते हैं और इसको पूरी तरीके से चट कर जाते हैं, मतलब इसका सत्यानाश कर देते हैं। दूसरे पॉइंट्स अगर बात करते हैं सर, देखिए मैं बता देता हूँ, लुफा का अगर जनरल मीनिंग अगर देखा जाए तो घिया तोरी दिखाता है, घिया तोरी। और सर ये चीज़ आपका है नेनुआ, कोई और चीज़ ना है। नेनुआ तुरई तो समझे होंगे, बोल बिल्कुल घिया तोरी, तोरी ना सर, नेनुआ तिरोई तो नाम सुने होंगे या सनो? नेनुआ तिरोई नाम नहीं सुने? वाह चंदन जी वाह। देहातों में रहने से फायदा क्या है सर, गांव में रहने से फायदा क्या है? सुनिए, और ये इसका जो टर्मिनल पार्ट होता है ना, जो टर्मिनल पार्ट लास्ट वाला, ये वाला, ये वाला पार्ट सेंसिटिव होता है। अगर सेंसिटिव कैसे होता है इसका प्रूफ चाहिए ना आपको, तो क्लास नाइन्थ, क्लास टेंथ में जाइए, क्लास टेंथ में जाइए और वहां पे देखिए आपको थिग्मोट्रोपिज्म और थिग्मोनास्टिक करके वहां पे एक टॉपिक था, दोनों को स्टडी कीजिए और वहां पे समझ में आएगा कि ये आपका सेंसिटिव था कि नहीं था। जैसे ही पत्थर आता था या फिर जैसे ही कोई प्लांट का ये ऐसे था, ये चीज़ ब्रांचेज, ये क्या बोलते हैं सपोर्ट ऐसे ऐसे होता था, और कोई प्लांट में आपका जो टेंड्रिल्स यहाँ से निकल रहा हो, सपोज कीजिए यहाँ से ऐसे कुछ है, तो वो समझ जाता था कि यहाँ पे कोई बैरियर है और इसके क्या करता था, ऐसे जा करके ऐसे आता था, राइट। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं ये चीज़ क्या करता है, सपोर्ट, ये चीज़ सेंसिटिव होता है, समझ जाता है, आगे की चीज़ों को पहचान जाता है, सेंस करता है, it has the ability to sense.
चलिए दूसरी चीज बात करते हैं कि इसका टर्मिनल पार्ट क्या होता है आपका, सेंसिटिव होता है। टेंड्रिल्स का टर्मिनल पार्ट सेंसिटिव होता है, बिल्कुल। टर्मिनल का मतलब सबसे एपिकल पार्ट, राइट। दूसरी चीज बात करते हैं यहाँ पे, तो ये क्या करता है, किसी भी सप-, किसी भी सपोर्ट के चारों तरफ उसको, उस प्लांट को क्या करता है, सपोर्ट करता है ताकि वो क्लाइंब कर सके। तीसरे पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे, इट होल्ड्स द सपोर्ट। काची करके सर, काची करेगा यहाँ पे, कॉइलिंग करेगा, राइट। सपोर्ट को कॉइलिंग करके क्या करेगा, उसको हेल होल्ड कर लेगा, पकड़ लेगा कस के। अगले पॉइंट्स क्या लिख सकते हैं इसको आसानी से, टेंड्रिल्स क्या होता है, टेंड्रिल्स कहाँ पे पाया जाता है, अगर बात करें वीक Stem की, आपने देखा होगा वीक Stem देखा होगा आपने, वीक Stem में आपने देखा होगा तो वहां पे ये चीजें कॉमन चीजें थी, टेंड्रिल्स था आपका। ले-, ये क्लिम्बर्स में बात करें तो ये चीजें आपको देखने को मिला था। तो मतलब यहां से मैं लिख सकता हूं एक चीज, in some weak stemmed, in some weak stemmed plant क्या होता है यहाँ पे, कौन सा बर्ड ये टेंड्रिल्स के रूप में वो चीज करता है, axillary bud. Axillary bud is modified into, axillary bud is modified into the forms of tendril. किसके फॉर्म में वो चीज मॉडिफाइड होता है, टेंड्रिल। Stem इज कॉल्ड, नीचे नहीं दिख रहा होगा नहीं, और ऐसे Stem को बोलते हैं Stem टेंड्रिल। जिस टेंड्रिल्स, जिस Stem में आपका एक्सिलरी बड आपका मॉडिफाई होकर के टेंड्रिल्स का फॉर्म ले लेता है, वैसे Stem को क्या बोलते हैं सर, वैसे Stem को क्या बोलते हैं हम लोग, Stem टेंड्रिल। वैसे Stem को हम लोग क्या बोलते हैं, Stem tendrils. यहां पे लिख सकते हैं and such species of, and such species of stems are plants are called, इतना ही लिखते हैं, are called stem tendril. Stem tendril किसको बोलते हैं? हमने ये चीजें हर कुछ, हर कुछ लेके आके आपके सामने रख दिया, कोई दिक्कत है तो बोल दीजिए। ये एक चीज पकड़ता है, होल्ड करता है और इसको क्लाइंब करने में भी मदद कर सकता है। लिख सकते हैं tendril have the weak stem to climb up to height whatever it wants to reach. ये जितना भी पहुंचना चाहता है वो चीज पहुंच सकता है। अब सर ये बहुत तरह का होता है, stem tendril बहुत तरह का होता है। तो आपने, आप जरा बताइए, एक क्वेश्चन मेरा है आपके पास, आपके लिए, कि आपने बर्ड्स पढ़ा था, बर्ड्स में आपके एपिकल बर्ड्स पढ़ा था, एक्सिलरी बर्ड पढ़ा था, एक्स्ट्रा एक्सिलरी बर्ड पढ़ा था, तो ये सारे के सारे चीज बर्ड्स मुझे लगता है आपने पढ़ा था, राइट? और उसमें हम लोगों ने बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी देखे थे, याद आ रहा है कुछ? Stem tendril is of types. पहली चीज है हमारे पास है, पहली चीज है सर आपके पास एक्सिलरी। एक्सिलरी का एग्जांपल आप ले लीजिए पैशन फ्लावर। एक्सिलरी का एग्जांपल ले लीजिए आप पैशन फ्लावर या फिर पैसिफ्लोरा। पैसिफ्लोरा इसी को बोलते हैं हम लोग पैशन फ्लावर। पैसिफ्लोरा। दूसरी चीज हम लोग बात करते हैं यहाँ पे क्या है सर, दूसरी चीज क्या करते हैं, एक्सिलरी पढ़ा हम लोगों ने, extra axillary, extra axillary, extra axillary का एग्जांपल हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे। एग्जांपल यही लुफा जो हम लोगों ने बात की अभी, जिसको हम लोग घिया तोरी बोलते हैं, घिया तोरी अपने भाषा में आप नेनुआ लिख लीजिए, जो भी चीज़ लिखना है लिख सकते हैं, राइट? ये क्लियर? इसमें एक और एग्जांपल लिख सकते हैं कुकरबिट्स, जिसको हम लोग जो, जो उसको हम लोगों ने बताया था वहां पे क्या बोलते हैं, कुकरबिट्स हो सकता है। और एक लौकी वाला जो होता है ना सर, लगेनारिया, लगनारिया मतलब लौकी, ये लौकी है, ये लुफा, ये ककरबिट्स, ये सारे के सारे एग्जाम्पल है किसका, एक्स्ट्रा एक्सिलरी का। एक्स्ट्रा एक्सिलरी Stem tendrils हो सकता है, एक्सिलरी Stem tendrils हो सकता है, और भी हो सकते हैं क्या, बिल्कुल हो सकते हैं। अभी एपिकल वाला बाकी है, अभी आपका फ्लोरल बाकी है। याद रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज एग्जाम्पल्स आपका हमेशा याद होना चाहिए। क्लियर है ये चीज? हमेशा आपका एपिकल या फिर इनफ्लोरेसेंस, एपिकल या फिर इनफ्लोरेसेंस, इनफ्लोरेसेंस इसको नहीं बोलते, एपिकल को नहीं, एपिकल वाला तो सबसे ऊपर वाला हो गया ना sir. Apical bud tendril, apical bud tendrils में आपका स्कॉर्पियोइड की बात करते हैं, स्कॉर्पियोइड भी आपको याद है, स्कॉर्पियोइड याद आ रहा है कि स्कॉर्पियोइड हम लोगों ने कहाँ बात किया था, इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है सर? इसी का एग्जाम्पल था आपका ग्रेप वाइन, विटिस विनिफेरा बोलते हैं हम लोग ग्रेप वाइन। और एक था आपका चौथा था लास्ट आपका इसमें बच जाता है आपका क्या, फ्लोरल, फ्लोरल Stem tendril. इसका एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं, एग्जाम्पल दिख रहा होगा यहाँ पे, एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका, एंटीगोनोन। ये सारा का सारा आपके साथ एंटीगोनोन शायद दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा तो थोड़ा सा और इधर लिख लेते हैं, राइट। ये पूरा का पूरा था आपका Stem tendrils. तो Stem tendrils में क्या था आपका सर, जनरली चीज तो सब सारी चीज जानते थे, जो नहीं जानते थे इसका क्लासिफिकेशन नहीं जानते थे कि किसमें कौन सा हो जाएगा। एक्सिलरी में पैसिफ्लोरा अगर याद करेंगे कुछ क्लासेस पहले की बात, तो कुछ क्लासेस पहले की बात करेंगे तो वहां पे हम लोगों ने स्टडी किया था।
एक्स्ट्रा एक्सिलरी में हम लोगों ने क्या देखा, गियातोरी, कुकुरबिट्स, लेगेनारिया है। आपका एपिकल बड टेंड्रिल्स में आपका स्कॉर्पियोइड Stem tendrils में क्या होता है आपका ये विटिस विनिफेरा। आपको दो, दो ऑप्शंस पूछ सकता है, हो सकता है स्कॉर्पियोइड Stem tendrils का एग्जांपल पूछ सकता है आपका, या फिर एपिकल बड टेंड्रिल्स का हो सकता है। और क्वेश्चन उस तरीके से नहीं होगा, लिखा क्वेश्चन इस तरह से होगा कि which of the following is an example of scorpioid stem tendrils. आपका ये ऑप्शंस दिया रहेगा, ये ऑप्शंस दिया रहेगा, ये ऑप्शंस दिया रहेगा, ये ऑप्शंस दिया रहेगा। तो इस तरीके से आपको सेलेक्ट करना है कि राइट ऑप्शंस इसमें कौन है। सो याद रखिए संडे का क्लासेस आपका 9 बजे अटेंड कीजिए जरूर, वो आपका टेस्ट है, राइट। चलिए इतना क्लियर है सर, पूरा का पूरा Stem tendrils क्लियर है? यस और नो? Stem tendrils क्लियर है? चलिए बेहतर है, Stem tendrils हो गया। अब क्या बचा हुआ है हमारे पास? हमारे पास बचा हुआ है thorns, stem thorn. Stem thorn कांटा वाला जो Stem होता है ना सर, उसकी बात करेंगे अब। चलिए कोई भी कंफ्यूजन कहीं से भी आता है वो चीजें जरूर पूछ लीजिए। ये पोजीशन के हिसाब से जो भी चीज़ देख रहे हैं ना आप, सारा का सारा पोजीशन फ्लोरल वाले पार्ट पे अगर बर्ड्स है वहां से अगर आ रहा है तो उसको बोलते हैं Stem Stem फ्लोरल टेंड्रिल्स। आपका एपिकल पोजीशन से आ रहा है तो बोल रहे हैं एपिकल बड टेंड्रिल्स। आपका एक्सिलरी पे आ रहा है तो axillary stem tendrils. Extra axillary के जगह पे लोकेशन पे आ रहा है वो डेवलप करके मॉडिफाई करके वो डेवलप कर रहा है तो उसको बोलते हैं एक्स्ट्रा एक्सिलरी Stem tendrils. मतलब जो, जो बर्ड्स होता है ना वही मॉडिफाइड करके वही कन्वर्ट होकर के क्या बन जाता है आपका टेंड्रिल्स का फॉर्म ले लेता है, तो उसको बोलते हैं आपका उसी, उसी के हिसाब से आपका टाइप किया गया है। एपिकल बर्ड मान लीजिए आपका डेवलप करके मॉडिफाई करके वो ब्रांचेज ना बनाया और ब्रांचेज ना बना करके टेंड्रिल्स बनाया तो उसको बोल देते हैं हम apical bud tendril, right. Floral, floral bud जो होता है जो सबसे ऊपर होता है जहाँ पे फ्ल-, फ्लावर लगता है, तो फ्लो-, फ्लावर वाला Stem आपका बर्ड्स जो होता है मॉडिफाई करके आपका वो फ्लावर ना लग करके वहाँ पे फ्लावर की जगह पे आपका ये टेंड्रिल्स डेवलप कर दिया, तो वो चीज़ को बोलते हैं आपका फ्लोरल Stem tendrils, राइट। तो इस तरीके से इसका, इसका क्लासिफिकेशन किया गया है। ऐसा नहीं कि मतलब कि इसी तरीके से आपका वो चीज़ क्लासिफिकेशन नहीं, उसके पीछे का भी रीजन आप समझने की कोशिश कीजिए। आगे के जो बा-, बात करते हैं, आगे हमारे जो टॉपिक्स है वो है हमारे पास stem thorns and hooks. Stem thorns and hooks वो चीज़ें क्या है सर वो भी देख लेते हैं, और उसके बाद आज का क्लास यहीं पे समाप्त हो जाएगा। Stem थॉर्न एंड हुक्स दूसरा मॉडिफिकेशन हमारे पास बात करेंगे Stem थॉर्न्स एंड हुक्स। पहला चीज़ हम लोगों ने देखा, पहला चीज़ें क्लियर है, बोलिए, पहली चीज़ें क्लियर है। Stem, दूसरा है आपका Stem थॉर्न्स एंड हुक्स।
Stem thorns and hooks. याद कीजिए सर, इस चीज़ को हम लोगों ने देखा था, इन चीज़ों को थोड़ा सा हम लोगों ने देखा था, बस थोड़ा सा और देखने की ज़रूरत है। मतलब हम लोगों ने एटलीस्ट हम लोगों ने इन चीज़ों को अच्छे तरीके से थोड़ा सा देखा था, बस थोड़ी सी देखने की ज़रूरत है। आवाज़ जा रही है सर आप लोग के पास? आवाज़ जा रही है आप लोग के पास? बहुत कम रिप्लाई आ रहा है सर। चलिए बेहतर है, अगर जा रही है तो बेहतर है। अगर मान लीजिए हमने अभी तक तो जो स्टडी किया इसमें हम लोगों ने टेंड्रिल्स में उसको मॉडिफाई किया। अगर मान लीजिए जो एक्सिलरी बड है, जो एक्सिलरी बड है वो मॉडिफाई करके कांटा में बदल जाए, कांटा में बदल जाए, थॉर्न्स में बदल जाए, थॉर्न्स में तो कांटा होता है पता है ना। तो एक्सिलरी बड आपका मान लीजिए मॉडिफाई करके थॉर्न्स में बदल जाए और इसका कुछ अलग-अलग काम हो, जैसे कि हो सकता है ये चीज़ें, ये आपका इसका थॉर्न्स का काम हो सकता है कि आपका एनिमल से बचाता हो उसको, मतलब अगल-बगल जो एनिमल्स उसको ग्रेजिंग करने के लिए आते हैं उनसे बचाता हो, हो सकता है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, राइट। तो ऐसे, ऐसे चीज़ों को क्या बोलेंगे सर आपका स्टेम, वैसे स्टेम्स को क्या बोलेंगे आपका स्टेम थॉर्न्स एंड हुक्स। इसके पूरे हिस्से को आज नहीं, आधे हिस्से को आज स्टडी करेंगे और आधे हिस्से को कल स्टडी करेंगे, क्योंकि चीज़ें बहुत ज़्यादा हो जाएगी, राइट। सो हमें देखते जाना है with without completing, without having a tension, without having a stress, without having a imperfection. We have to perfect about each and every topics. Can you hear me? Yes और नो? चलिए कोई बात नहीं। तो क्या होता है सर इसके पास फंक्शंस क्या है? The axillary buds, the axillary buds of some plants gets modified into thorns. क्या होता है? मॉडिफाइड इनटू थॉर्न्स, थॉर्न्स में मॉडिफाइड हो जाते हैं। अब सर थॉर्न्स है क्या? अब बात करेंगे कि थॉर्न्स है क्या। चलिए बात कर लेते हैं। आप कह रहे हैं कि थॉर्न्स है, थॉर्न्स में मॉडिफाइड हो जाए। अब थॉर्न्स बात करेंगे है क्या चीज़ सर?
थॉर्न्स तो आपको पता है पहली चीज़ तो स्टिफ होता है, बड़ा कड़ा होता है, राइट। दूसरी चीज़ बात करते हैं यहाँ पे जो थॉर्न्स स्टिफ होता है और दूसरी चीज़ आपके बड़ी शार्प होता है, नुकीला होता है, पॉइंटेड स्ट्रक्चर्स, जिसे अगर मान लीजिए उसके अगल बगल में हमारे हाथ आ जाते हैं, पड़ जाते हैं, तो हमारे हाथों का एक बहुत ही अच्छा हाल हो जाता है, जो बुरा हाल हो जाता है और जिसमें ब्लीडिंग पूरी तरीके से होने लगता है, राइट। तो ये चीज़ें क्या है यहाँ पे, Stem, ये थॉर्न्स क्या है, थॉर्न्स आपका प्रोटेक्शन, इसीलिए बोला कि आपका प्रोटेक्शन, ये ब्राउजिंग एनिमल्स जो भी आपके अगल बगल में आ रहे हैं वो उसके लिप्स को, लिप्स को चरने के लिए, ग्रेजिंग करने के लिए या फिर किसी तरह से नुकसान पहुंचाने के लिए, तो उनसे क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। क्यों? जब उनके बॉडीज़ में जब टच होगा तो चुभेगा, जब चुभेगा तो उनको वो क्या करेगा, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। क्लियर है? चलिए, मतलब लिख सकते हैं thorns are stiff, sharp and pointed structure. ये चीजें क्लियर। तीसरी चीज बात करते हैं यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, तीसरी चीज बात करते हैं जो ये चीज होता है पूरी तरीके से डीपली होता है, अंदर से होता है, they are deep seated structure, they are deep seated structures having vascular connections with stem. अब कह रहे हैं यहाँ पे सर, कह रहे हैं यहाँ पे सर कि ये चीज जो Stem होता है ना आपका, जो ये आपका जो थॉर्न्स होता है, थॉर्न्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे कि ये पूरी तरह से अंदर से आया हुआ रहता है, ऐसा नहीं कि ऊपर से, जैसे कि आप ब-, बात कर लेते हैं सबसे ऊपर से, जो कवरिंग, कवरिंग से नहीं आता है, आया होता है, अंदर से, प्लांट के Stem के अंदर से पूरी तरीके से गहराई से होता है। जब आप तोड़िएगा तो आपको देखने को मिलेगा कि कहाँ से आया ये चीज़ है। ये डीप, डीप सीटेड होता है। और दूसरी चीज़ इसमें वैस्कुलर कनेक्शन होता है, मतलब इसको भी आपको न्यूट्रिशन की जरूरत है तो वो चीज़ वैस्कुलर कनेक्शन होता है, इसमें भी वाटर्स आता है आपका, इसमें भी भोजन आता है और इसको भी ज़रूरत होती है। ऐसा नहीं कि वो डेड सेल से बना होता है, नहीं, इसको भी ज़रूरत होती है उन चीज़ों की, सारी चीज़ों की, जो भी न्यूट्रिशन न्यूट्रिएंट्स है वो सारी चीज़ चाहिए, तभी तो वैस्कुलर कनेक्शन अगर नहीं होता तो आपका कोई भी Stem से आता क्या नहीं आता। तो ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए, राइट। चलिए इतना क्लियर हो जाना चाहिए। Stem के बारे में तीन पॉइंट्स हम लोगों ने देखा। अगला क्या चीज़, अगली चीज़ क्या चीज़ें करता है सर, ये तो आपका ट्रांसपीरेशन को रिड्यूस करता है, ट्रांसपीरेशन नहीं होने देता है, मतलब कि बहुत कम होता है ट्रांसपीरेशन। अगर वाटर का लॉस जो हो रहा है, वाटर का लॉस को उससे बचाता है। देख लीजिए आप कैक्टस में देख लीजिए, जो कि डेजर्ट प्लांट है, तो डेजर्ट प्लांट में जो कैक्टस होता है वो कैक्टस क्या करता है, रिड्यूस करता है, वो, वो वाटर का लॉस नहीं होने देता है। दूसरी चीज़ बहुत कम होता है, होता है लेकिन बहुत कम होता है। लेकिन दूसरी चीज़ अगर बात करते हैं, वही चीज़ दूसरे लीव्स में देख लीजिए जिसमें थॉर्न्स नहीं होता है, तो वहाँ पर वाटर लॉस अच्छा खासा होता है। तो कंपेरिजन अगर कीजिएगा तो कहीं ना कहीं जो भी जिसमें भी थॉर्न्स होते हैं, जिसमें भी थॉर्न्स होते हैं उसमें आपका जो बात करते हैं ट्रांसपीरेशन का जो रेट होता है, कम होता है, ट्रांसपीरेशन आपका कम होता है। और उसके साथ साथ आपके ब्राउजिंग एनिमल्स, मतलब कि आपके जो ग्रेजिंग एनिमल्स जो ग्रेजिंग करते हैं एनिमल्स या फिर उसको जो हार्म पहुंचाते हैं उनसे क्या करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, राइट। चलिए, it reduces transpiration and also provides protection from the browsing animals. इतना क्लियर? चलिए, इतना क्लियर होने के बाद आगे के पॉइंट्स क्या कहता है सर? आगे के पॉइंट्स कहता है ये चीज़ कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, तो आप लोग देख सकते हैं इस चीज़ को। साइट्रस, ये साइट्रस वाले में जो भी चीज़ देखने को मिलता है, साइट्रस, साइट्रस प्लांट्स में, साइट्रस पोमेग्रेनेट में देखने को मिलता है, बॉगेनविला याद कीजिए हम लोगों ने इस चीज़ों को देखा था, बॉगेनविला, इन चीज़ों में स्टडी करने को मिलता है। ये चीज़ें कहीं ना कहीं देखने को मिलता है। और भी बहुत सारे प्लांट्स हैं, हम लोग देखेंगे आगे कि क्या किस किस प्लांट्स में होता है, राइट। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें समझने की, समझने का मौका मिल रहा है। सर आप लोग बड़ा लेट से कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स कुछ अगर हो तो पूछ लीजिए, अगर प्रॉब्लम्स ना हो तो कोई बात नहीं है, बड़े लेट से रिप्लाई, रिप्लाई आप लोग का आता है। चलिए, हम लोगों ने दो तीन चार पॉइंट्स हम लोगों ने देखने की कोशिश किया। पहली चीज़ क्या है, एक्सिलरी बड्स और कुछ, कुछ प्लांट्स का एक्सिलरी बड्स जो होता है क्या होता है, मॉडिफाई होकर के थॉर्न्स में बदल जाता है। थॉर्न्स क्या होता है सर, स्टिफ होता है, साफ होता है और पॉइंटेड स्ट्रक्चर होता है। ये चीज़ क्लियर है। ये आपके ऊपर से प्लांट के Stem का जो होता है ना, ऊपर से ऊपर वाले कवरिंग से नहीं आता है, ये अंदर से आता है। ये जो थॉर्न्स निकलता है वो अंदर से ही निकलता है और अंदर से निकलने के साथ साथ इसमें वास्कुलर कनेक्शन होता है, Stem में, Stem के साथ इसका वास्कुलर कनेक्शन देखने को मिलता है, राइट। अगली चीज बात करते हैं तो ये आपका ट्रांसपीरेशन को क्या करता है, रिड्यूस करता है। रिड्यूस तो करता ही है, उसके साथ साथ आपको प्रोवाइड, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। किससे, ब्राउजिंग एनिमल्स से। जो भी ब्राउजिंग एनिमल्स आते, आते हैं वहाँ पे ग्रेजिंग करने के लिए या फिर कोई भी चीज़ें को वो चीज़ कोई परफॉर्म करने के लिए, तो वहाँ से क्या करते हैं, इन चीज़ को एक क्या करते हैं, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। तो ये, ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए कि सारा का सारा चीज़ फंडामेंटल फंडा है क्या, क्या फंडा है, किस फंडे पे काम कर रहा है ये सारा का सारा चीज़, ये चीज़ें हमें स्टडी करना होगा। साइट्रस, साइट्रस प्लांट्स में आपका कैक्ट, ये थॉर्न्स देखने को मिल जाता है, पोमेग्रेनेट्स में देखने को मिल जाता है, बॉगनविला में देख सकते हैं, डेटरस में देखने को मिलता है, बहुत बहुत चीज़ों में देखने को मिला, अलहारी में देखने को मिल जाता है, अलहगी जिसको बोलते हैं उसमें भी देखने को मिल जाता है ये चीज़ें।
तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए कि कहाँ पे किस चीज़ों को कैसे कैसे चीज़ें डील करता है। क्लियर है? चलिए कौन से प्लांट्स में थोड़ा सा दो तीन दो तीन एग्जांपल्स हम लोग देख लेते हैं कि किसमें किस तरह से आपका दुरांता के नाम सुने होंगे आपने। दुरांता अगर नहीं सुना होगा तो चेक कर लीजिएगा। दुरांता बहुत आसान, बहुत ही एक अजीब तरह का पौधा है जिसमें जो जो थॉर्न्स होता है, जो थॉर्न्स होता है आपका छोटे छोटे लीव्स में कन्वर्ट हो जाता है, जो मॉडिफाई करके छोटे छोटे लीव्स बेयर करता है। In Duranta thorns are modified into small leaves. नहीं सर, ये गलत गलत थोड़ा सा थॉर्न्स बियर, ये बी, ये मॉडिफाइड थोड़े हो जाएगा। अगर मॉडिफाई ही होता होगा तो हम लोग ये थॉर्न्स के बारे में क्यों बात करते हैं, बियर्स स्मॉल लीव्स। दुरांता में बात करते हैं। दुरांता वो एक्सप्रेस वाला नहीं, वो ये दुरांता वो एक्सप्रेस नहीं है, दुरांता एक्सप्रेस नहीं है, ये वो प्लांट का नाम है, साइंटिफिक प्लांट, अंडरग्राउंड अंडरलाइन कीजिएगा ये चीज़ें। दुरांता में देखने को मिलता है जो थॉर्न्स होता है ना, थॉर्न्स से जो कांटे होते हैं उसके उस वो वहाँ से छोटे छोटे लिप्स निकलते हैं, वहाँ से क्या करते हैं छोटे छोटे लिप्स निकलते हैं। ये चीज़ें देखा होगा आपने। दूसरी चीज़ बात करते हैं, एक और है लेगुमिनस प्लांट्स की तरह का स्ट्रक्चर्स है। एक लेगुमिनस प्लांट्स, लेगुमिनस प्लांट्स है जिसका नाम है अलहगी। अलहगी, तो अलहगी में क्या होता है सर, आप देखिएगा सर ना, थोड़ा सा ये चीज़ देखने को मिलता है। अरहर आपने देखा होगा, अरहर, अरहर देखा होगा, या फिर एक पौधा होता है जलेबी के पौधा होता है, देखना देखा होगा, उसकी तरह इसका जो फल होता है ना जस्ट उसके तरह होता है। लेकिन ये आपका लेगुमिनस प्लांट्स है जिसका हम लोग, जिसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं कैस्पियन, एक कॉमन नेम है ये चीज़ इसका, तो वो चीज़ उन नाम से जानते हैं। तो इसमें क्या होता है ना सर, आपका थॉर्न्स से फ्लावर्स निकलता है, थॉर्न्स बियर फ्लावर्स। एक में हम लोगों ने देखा कि थॉर्न्स से क्या निकल रहा है, स्मॉल लीव्स निकल रहे हैं, और एक में हम लोगों ने देखा थॉर्न्स से फ्लावर्स निकल रहा है। और एक चीज में हम लोग देखते हैं साइट्रस, साइट्रस प्लांट्स आपको याद है आ रहा है कुछ, कैसी कैरिसा ना, कैरिका, कैरिसा, हाँ एक कैरिसा में क्या होगा सर? टर्मिनल बर्ड आपका बियर करेगा। जलेबी का भी प्लांट होता है। नहीं नहीं हमने सुना है, आपने नाम नहीं सुना है। वो कॉमन लैंग्वेज में जलेबी का बोला जाता है, वो चीज़ जलेबी का प्लांट होता है, लेकिन वो जलेबी का प्लांट है किसका प्लांट है वो चीज़ नहीं, लेकिन जनरली अगर उसको बोला जाता है जलेबी का प्लांट। उसके, उसका फ्लावर्स आपने फ्रूट्स की बात थोड़ा सा दिखा दो तो फ्रूट्स ऐसे होता है, सर्कुलर होता है। आप बोलेंगे सर स्मॉल इंटेस्टाइन है क्या, लार्ज इंटेस्टाइन है? नहीं, ऐसे वो फ्लावर्स होता है। जैसे इमली का भी वो वैसे ही देखने को मिलता है, तो इमली वाला थोड़ा सा स्ट्रेट होता है, राइट। तो वो भी इसमें भी, ये भी जो बात करते हैं ना, इसमें भी स्ट्रेट होता है पूरी तरीके से। और ये चीज़ जो होता है ना, ये चीज़ आपका, इसका जो फ्लावर, इसको जलेबी का प्लांट क्यों कहा गया है, जरा देखिए जलेबी की तरह नहीं लग रहा है पूरी तरीके से, ऐसे घुंघराला पूरा तरीके से, और यहाँ से आपका ये चीज़ है, तो ऐसे प्लांट, ऐसे इसको बोलते हैं जलेबी का पौधा होता है वो चीज़ उसको, लेकिन वो जलेबी है या नहीं है वो चीज़ नहीं है, वो चीज़ है, लेकिन ऐसे देखने को मिलता है, इसलिए उसको प्लांट्स को बोलते हैं जलेबी का पौधा। लेकिन खैर उसकी बात हम नहीं करेंगे, अलहगी की बात कर रहे हैं। यहाँ पे, यहाँ पे उसी तरह का स्ट्रक्चर्स, वो जो फ्लावर्स जो अपने फ्रूट्स दिखाया हुआ है वो स्ट्रेट होता है इसमें, और वो आपका उसमें आपका क्या होता है, फ्लावर्स बियर करता है। वो जो ये थॉर्न्स जो होता है, थॉर्न्स से क्या निकलते हैं आपके, फ्लावर्स निकलते हैं। यहाँ पे थॉर्न्स से क्या निकल रहा है, याद रखिएगा, स्मॉल लीव्स निकल रहे हैं। तो क्वेश्चन आपका इस तरह से आएगा, which of the following, in which of the following thorns bears small leaves. तो आपको ऑप्शंस आपको दिया रहेगा, एक दुरांता ऑप्शन रहेगा, अलहगी रहेगा, कैरिसा रहेगा। तो यहाँ पे आपको बताना होगा कि ये चीज़ होगा या फिर ये होगा या फिर ये होगा, तो ये चीज़ें आपको बताना होगा। क्लियर? इतना क्लियर है? ये चीज़ अगर बात करते हैं इन कैरिसा, कैरिसा में जो होता है आपका टर्मिनल बर्ड्स बियर्स थॉर्न, इतना क्लियर है? या फिर टर्मिनल बर्ड्स बियर्स थॉर्न, मतलब इसको आप कह सकते हैं कि आपका जो इसका क्वेश्चन आ सकता है इस तरह से कि आपका टर्मिनल थॉर्न किसमें पाया जाता है, टर्मिनल थॉर्न मतलब एपिकल थॉर्न किसमें पाया जाता है, तो आपको आंसर देना होगा कैप कैरिसा। इसको इस तरह से भी लिखा जा सकता है, यहाँ पे ये चीज़ ना लिख करके यहाँ पे ये भी लिख सकता है टर्मिनल थॉर्न अकर्स इस तरह से लिखा जा सकता है। So it should be noted. हर चीज़ हर पॉइंट्स आपको कंफर्म होना चाहिए। इसके जगह पे ये भी लिखा जा सकता है, लेकिन बात वही चीज़ें हैं, देख लीजिए, क्योंकि टर्मिनल बड्स आपका क्या होता है, थॉर्न्स में बदल जाता है। तो यहाँ पे ये चीज़ आप लिखें या फिर ये चीज़ लिखें, बात वही चीज़ें हैं, राइट। तो अब यहाँ पे आप देखने को मिला। अब एक चीज़ और आपको ब-, बात करें, साइट्रस, साइट्रस आपके बगल बगल में होता है। साइट्रस के क्या होता है, साइट्रस मतलब समझते हैं ना, साइट्रस में जो जिस जो खट्टा होता है, जैसे कि आप नींबू की बात कर लें, जैसे कि आप बात कर लें नींबू की, तो नींबू का पौधा आपने नहीं देखा होगा, ये मुझे लगता है ऐसा, राइट। नींबू का पौधा आपने देखा, have you, have you heard और सीन द प्लांट्स ऑफ, क्या बोलते हैं, lemon. Lemon is a citrus plant, citrus fruit. तो क्या इसका आपने फ्लावर्स देखा है, क्या इसका आपने लीव्स देखा है, क्या इसका आपने थॉर्न्स देखा है? अगर देखा होगा तो आपका बताइए, इसका लीव्स बड़ा बड़ा होता है फिर छोटा छोटा होता है? मुझे लगता है कि इसका जो लीव्स होता है आपका छोटा छोटा होता है। देखे हैं, स्मॉल इन साइज, अच्छा English में हम लोग को नहीं पता था, into small suppressed, small suppressed axillary branch. एक मिनट, थोड़ा सा छूटा हुआ है एक पॉइंट, एक लाइन छूटा हुआ है, into leaves of, leaves of suppressed. बिल्कुल सही बोला आपने। और वही चीज़ मैंने लिखा है यहाँ पे कि जो थॉर्न होता है ना, यहाँ पे थॉर्न देखने को मिलता है, यहाँ मॉडिफाइड हो जाकर क्या करता है, छोटे छोटे स्मॉल लीव्स बन जाता है। एक्सिलरी, एक्सिलरी ब्रांचेस का एक छोटा छोटा सा जो एक्सिलरी ब्रांच वहाँ से निकल रहा होता है, वही चीज़ आपका क्या होता है, ये थॉर्न्स में बदल जाता है। और वहाँ पे लिप्स जो देखने को मिलता है, लिप्स बहुत छोटे छोटे होते हैं। वो ये पूरे नींबू के अगर पौधे की देख लीजिए तो वहाँ पे जो लिप्स होता है वो आपका पूरी तरीके से क्या होता है, छोटा छोटा होता है। तो साइट्रस में आपको पता चल गया। बॉगनविला की बात सुने होगा, बॉगनविला के बारे में तो हम लोग बहुत अच्छे से डिस्कस किए थे, एक CLASSES था जिसमें यही चीज़ें Stem tendrils और ये चीज़ पढ़ना था, तो वहाँ पे हम लोगों ने बात किया था कि बॉगनविला में कैसा होता है, राइट। ये चीज़ें हम लोगों ने वहाँ पे देखा है, तो देखने की ज़रूरत है। हम लोगों ने वहाँ पे बताया था कि जो, जो आपका थॉर्न्स होता है, जो यहाँ पे कांटा होता है, वो कर्व हो जाता है और कर्व होकर के मदद करता है किसमें, इसको क्लाइंबिंग करने में।
नहीं, हम लोगों ने बॉगनविला वाले देख लिया था, तो लिख लेते हैं ताकि एक पॉइंट पे हो जाए पूरी तरीके से। Helps in climbing, helps in climbing, क्या करता है? क्लाइंबिंग में मदद करता है। ये चीज़ें क्लियर है? अगर क्लियर है तो बोलिए, अगर नहीं क्लियर है तो पूछ लीजिए। हाँ, आपकी रिप्लाई, हाँ आ रहे हैं सर। आवाज़ मेरी जा रही है आप लोग तक? Can you hear me? Can you hear me? जनाब बोल तो दे दिया कीजिए ना, नीचे आ रहा है ना ऊपर मैसेज आ रहा है। चलिए वो कोई बात नहीं। बॉगनविला में थॉर्न्स जो होता है आपका कर्व्ड होता है, और कर्व्ड होने का मेन पर्पस क्या है? ताकि वो हेल्प कर सके, ताकि वो आपका मदद कर सके ऊपर चढ़ने में, उस प्लांट्स को ऊपर चढ़ने में मदद कर सके। ये चीज़ों के लिए आपका यहाँ पे क्या होता है, आपका कर्व्ड होता है, आपका क्या थॉर्न्स, थॉर्न्स कर्व्ड होता है। सो याद रखिएगा इन चीज़ों को। ये सारा का सारा चीज़ पॉइंट था आपका इससे रिलेटेड। अभी इसका आधा सेक्शन हुआ है, आधा सेक्शन अभी बाकी है। सो आधे सेक्शन हम लोग देखेंगे कल के CLASSES में, आधा सेक्शन हम लोग देखेंगे कल के CLASSES में। <coughs> Sorry, is there any confusion? अगर कोई भी क्वेश्चंस है आपके पास, कोई भी क्वेश्चंस है, किसी भी तरह का क्वेश्चंस हो इस, इस चैप्टर से रिलेटेड, जितना तक पढ़ाई हुआ है उसमें से, तो आप अभी पूछ सकते हो। आपके पास अगर कोई क्वेश्चंस है तो आसानी से आप पूछ सकते हो। बाकी तो आपको पता ही है, यस और नो। चलिए कोई बात नहीं, अगर क्वेश्चंस नहीं है तो बहुत अच्छी बात है, और क्वेश्चंस है तो भी अच्छी बात है, पूछने से वो चीज़ें क्लियर हो जाती। It's all for today, आज बस इतना ही। It's all for today. Thank you class, have a nice day, stay healthy, stay live forever. Be connected with us, with the family of MRKC. Have a nice day to you all. Thank you so much. खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और तंदुरुस्त रहिए।